हेलो दोस्तों, आज की इस वीडियो में बहुत बहुत स्वागत है। आज की इस वीडियो में देखेंगे Apple MacBook Pro laptop के लिए पावर adapter, जो कि आपका 60 वॉट है, magsafe 2 मॉडल है और इसके साथ जो मॉडल सपोर्ट करते हैं वो यहाँ पे लिस्टेड है, इसके बैक साइड में भी लिस्टेड है। MacBook Pro 13 inches के लिए है और ये सपोर्ट करता है 2012 से लेकर के 2015 मॉडल्स। तो ये इन सभी मॉडल्स के लिए सपोर्ट करता है। मैंने सेम adapter तीन साल पहले भी बाई किया था मेरे सेम MacBook Pro 13 inch के लिए, जो कि अब ख़राब हो चुका है। मेरा लैपटॉप का जो adapter है वो ख़राब हो चुका है, लैपटॉप अभी भी सही चल रहा है। तो मैंने अभी वापस इसको बाई किया है तीन साल बाद। हम उस पर बात करेंगे कि पुराना वाला adapter कैसा चला। यहाँ पे सेम जैसे पहले था, आ, सारे फीचर्स दिए गए हैं, शॉर्ट सर्किट प्रोटेक्शन है, ओवरलोड प्रोटेक्शन है, बाकी यहाँ सारे फीचर्स दिए गए हैं। आप स्पेसिफिकेशन में देख सकते हैं 60 Watts का adapter है ये, और ये एसी हंड्रेड वोल्ट से लेकर के टू हंड्रेड फोर्टी वोल्ट्स तक सपोर्ट करता है। वोल्टेज आउटपुट आपका 16.5 वोल्ट है, आउटपुट करंट जो है 3.65 एम्पियर्स है। तो चलिए देखते हैं, इसको ओपन करते हैं बॉक्स को। यहाँ पे नीचे आप देख सकते हैं, नीचे यहाँ न्यू डिजाइन मेंशन किया गया है। सेम जैसे पुराना वाला मॉडल था उसका भी जो प्राइस था काफी हाई था, 3000 कुछ था, यहाँ भी 3000 कुछ है, लेकिन जो इसका प्राइस है वो 1599 यानी कि पंद्रह सौ निन्यानवे रुपए सिर्फ है, जो कि मेरे हिसाब से काफी अच्छा डील है अगर आप देखने जाएंगे ओरिजिनल जो कि आपके सात आठ हज़ार के आते हैं। चलिए बॉक्स को ओपन करते हैं। ओपन करते हैं तो यहाँ पे आपका एडवर्टीजमेंट्स वगैरह दिए गए हैं, इसको साइड में रखते हैं। ये आपका इंपॉर्टेंट है, ये वारंटी कार्ड है। यहाँ पे पीछे स्टेप्स दिए गए हैं जहाँ से आप जाकर के अपनी वारंटी रजिस्टर कर सकते हैं। तो इन स्टेप्स को फॉलो करके आप वारंटी रजिस्टर जरूर कर लीजिएगा। इसको भी साइड में रखते हैं और ये रहा हमारा पावर adapter. तो आप देखेंगे काफ़ी मॉडर्न डिजाइन दिया गया है, थोड़ा सा स्क्वायर लुक दिया गया है, केबल भी इसका काफ़ी अच्छा है। नीचे यहाँ पे इसका जो पावर रेटिंग वगैरह वो देख सकते हैं, कुछ सर्टिफिकेशंस वगैरह है। तो यहाँ पे जो सबसे इंपॉर्टेंट चेंज मैं बात करना चाहूंगा वो ये है, पहले जो इसका जो प्लग था, ये जो हिस्सा था, ये पहले निकल जाता था, लाइक वो इंटरचेंज कर सकते थे आप डिफरेंट डिफरेंट प्लग के साथ, लेकिन अभी ये नहीं पॉसिबल है, अभी इसमें फिक्स कर दिया गया है। इसके अलावा बाकी सब कुछ वैसा ही है। तो एक बार मैं अपना पुराना वाला लैपटॉप चार्जर उठाता हूँ। तो ये रहा मेरा पुराना adapter, आप देख सकते हैं यहाँ पे इस तरीके से है। अगर दोनों को कंपेयर करूँ तो आप देख सकते हैं ऑलमोस्ट दोनों सेम साइज का है, थोड़ा सा साइज डिफरेंस है। जो पुराना वाला था थोड़ा थोड़ा सा छोटा है और इवन थोड़ा सा पतला भी है, बाकी सब कुछ ऑलमोस्ट सेम है। जो सबसे इंपॉर्टेंट चेंज जैसे कि मैंने बताया कि अभी जो इसका प्लग है वो निकलता नहीं है, पहले ये निकल जाता था यहाँ पे इस तरीके से। आप इसको इंटरचेंज कर सकते थे किसी और प्लग के साथ, अगर आप लाइक डिफरेंट कंट्रीज में ट्रेवल कर रहे हैं तो उस वक्त ये काफ़ी यूजफुल होता था। इसके साथ जो एक और चेंज है, इसमें जो पहले यहाँ पे इस तरीके से आप देखेंगे केबल मैनेजमेंट के लिए दिया गया था, जिससे कि आप इस केबल को इस तरीके से आसानी से रैप कर सकते थे, लेकिन अब इसमें यहाँ पे कुछ इस तरीके का नहीं दिया गया है, तो आप केबल को यहाँ पे ऑर्गेनाइज नहीं कर सकते हैं। इसकी जगह पे यहाँ पे वेलको दे दिया गया है, तो वेलको स्ट्रैप है जिससे आप इसको केबल को यहाँ पे इस तरीके से मोड़ के रख सकते हैं। बाकी अगर दोनों पोर्ट्स की बात करेंगे दोनों सेम ही है, कोई भी चेंजेस नहीं है, दोनों ही magsafe 2 है और दोनों वेट वाइज में भी जो है ये वाला जो पुराना वाला था इसका वेट ज़्यादा है। और अगर क्वालिटी की मैं बात करूँ तो ये ज़्यादा ओरिजिनल फील होता है, लाइक जैसे ओरिजिनल मैकबुक का जो चार्जर आता है सेम वैसे ही ये फील देता है। ये वाला ऑब्वियसली ये थर्ड पार्टी दिखता है, लगता भी है और वेट में भी थोड़ा कम है, लेकिन इससे कोई फर्क नहीं पड़ता है, दोनों का काम जो है काफ़ी अच्छा है। इसको तीन साल से यूज़ कर रहा हूँ, जब से मैंने इसको बाई किया तब से मैं रेगुलर यूज़ कर रहा हूँ इसको। मुझे इसके साथ कोई भी प्रॉब्लम नहीं आई है, ना ही मेरा लैपटॉप ख़राब हुआ है। बस ये थोड़ा सा मैंने इसको रफ यूज़ किया था जिसकी वजह से ये केबल यहाँ से निकल गया, प्लस यहाँ से कुछ थोड़ा सा लूज हो गया जिसकी वजह से ये बराबर से बैठता नहीं है। लेकिन ये चार्जर का जो मैं बोलूँ सर्किट है ये अभी भी सही है, अगर मैं इसका केबल चेंज कर दूँ तो ये अभी भी चलेगा। एक और थोड़ी सी प्रॉब्लम इसमें है कि अब ये थोड़ा ज़्यादा हीट होता है कंपेयर टू इसका। इसको मैंने जब से बाई किया है मैं इसको रेगुलरली यूज़ कर रहा हूँ, लाइक मुझे टेन डेज हो गए होंगे इसको बाई किए, और पिछले टेन डेज से मैं इसको यूज़ कर रहा हूँ। बहुत ही कम हीट होता है कंपेयर टू ये वाला। जो पुराना वाला थोड़ा ज़्यादा हीट होता है, लेकिन ये वाला बहुत ही कम हीट होता है और वर्क पूरी तरीके से करता है बिना किसी इशू के साथ। तो डेफिनेटली मैं कहूँगा कि ये जो चार्जर था काफ़ी अच्छा है। जैसे बहुत से लोगों ने, मैंने कमेंट में पुराने वीडियो में देखा, बहुत से लोग कंप्लेन कर रहे हैं कि उनका लैपटॉप जैसे ख़राब हो गया। तो इलेक्ट्रॉनिक्स आइटम है, आई थिंक ख़राब हो सकता है, ज़रूरी नहीं चार्जर की वजह से हो। मेरे केस में ऐसा कुछ भी नहीं हुआ। मेरा जो लैपटॉप है अभी भी प्रॉपरली वर्किंग है, बिना किसी इशू के वो प्रॉपर वर्क कर रहा है। तीन साल हो गए हैं मुझे इस चार्जर के साथ और ये चार्जर अभी भी सही है, बस जैसा कि मैंने बताया थोड़ा सा केबल का इशू हो गया है। नया वाला चार्जर भी मैंने इसीलिए सेम कंपनी का बाई किया है और क्योंकि मुझे काफ़ी ट्रस्ट है। और एक चीज़ मैं और क्लियर कर दूं, मुझे इस कंपनी से कोई भी ये चार्जर फ्री में नहीं मिला है, ना ही मेरा कोई एफिलिएशन है, ना ही मुझे ये रिव्यू करने के लिए पैसे दिए गए हैं। तो ये टोटल मेरा ऑब्जर्वेशन है, तीन साल का ऑब्जर्वेशन है। मैंने तीन साल से इस चार्जर को यूज़ किया था, मुझे पसंद आया पर्सनली, इसलिए मैंने वापस से सेम कंपनी का बाई किया है। मेरी तरफ से तो ये रिकमेंडेड प्रोडक्ट है, लेकिन अगर आपका कोई क्वेश्चन है, डाउट है, तो आप नीचे कमेंट सेक्शन में मेरे से पूछ सकते हैं। मैं कोशिश करूंगा हर किसी के सवालों का जवाब देने का। तो आज के इस वीडियो में इतना ही। मुझे उम्मीद है कि आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। अगर आपको वीडियो पसंद आया तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, और अगर आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो रेड कलर के इस बटन को दबाकर हमारा चैनल सब्सक्राइब करें और घंटे के इस आइकन को दबाकर नोटिफिकेशन एक्टिवेट करें। धन्यवाद।